क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी पर जीवन कैसे पनपा? ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने धरती पर जीवन की उत्पत्ति के रहस्य को उजागर किया है। उनके अनुसार पैंसठ करोड़ वर्ष पहले पृथ्वी पर बर्फ़ पिघली और पोषक तत्व समुद्र में बह गए। इससे शैवाल विकसित हुए। इसके बाद पारिस्थितिकी तंत्र बना और जीव की उत्पत्ति हुई। शैवाल उनके भोजन बने। शोधकर्ताओं ने मध्य ऑस्ट्रेलिया की चट्टानों पर किए गए अध्ययन से ये दावा किया है। ये शोध नेचर जर्नल में प्रकाशित हुआ है। इकहत्तर दशमलव सात करोड़ वर्ष पहले धरती पूरी तरह जमी हुई थी। उस अवस्था को स्नोबॉल अर्थ कहते हैं। फिर अचानक मौसम गर्म होने से बर्फ़ पिघलनी शुरू हुई। ग्लेशियरों के नीचे पहाड़ों पर जमे पोषक तत्व चूरे के रूप में नदियों के रास्ते बहकर समुद्र में आ गए। वहाँ उपयुक्त तापमान और प्रचुर पोषक तत्वों के कारण शैवाल विकसित होने शुरू हो गए और उनका फैलाव होता गया। शोध में शामिल चट्टानें स्नोबॉल अर्थ के बाद के समय से सीधे मिलती जुलती हैं। खाद्य श्रृंखला का आधार कहलाने वाले शैवाल से पारिस्थितिकी तंत्र को ऊर्जा मिलनी शुरू हुई और इसके बाद जीवों की उत्पत्ति हुई। शैवाल के ज़रिए उन्हें भोजन मिला। इसके बाद हम इंसानों के पूर्वज अस्तित्व में आए। शोधकर्ताओं के अनुसार स्नोबॉल अर्थ सीधे रूप से धरती पर जीवन की उत्पत्ति से जुड़ी है। कि बड़ी इलायची के सेवन से क्या लाभ हैं? भारतीय रसोई में बड़ी इलायची की खास जगह है। इससे न केवल भोजन का स्वाद बढ़ता है, बल्कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी गुणकारी है। ये न केवल छोटी बीमारियों का निदान करती है, बल्कि कैंसर जैसे प्राणघातक रोग से भी बचाती है। बड़ी इलायची छोटी इलायची की तरह काफ़ी गुणकारी होती है। बस फ़र्क सिर्फ़ इतना है कि ये उससे कम स्वादिष्ट होती है। बड़ी इलायची को सब्ज़ी आदि में मसाले के रूप में प्रयोग किया जाता है। बड़ी इलायची को काली इलायची, भूरी इलायची, लाल इलायची, नेपाली इलायची या बंगाल इलायची भी कहते हैं। कैंसर से बचाए। इसमें कैंसर विरोधी गुण होते हैं, जो कि विभिन्न तरह के कैंसर को रोकने में कारगर है। ये शरीर में कैंसर कोशिकाओं के विकास की जाँच करने की क्षमता भी रखती है। ये एंटीऑक्सीडेंट के स्तर को भी बढ़ाती है। बालों की समस्याओं से छुटकारा। बड़ी इलायची का सेवन करने से बालों की समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है और इसके सेवन से बाल लंबे घने बन जाते हैं।
संक्रमण से सुरक्षा। ऐसा पाया गया है कि बड़ी इलायची चौदह तरह के जीवाणुओं को नष्ट कर सकती है। इसलिए इसे खाने से न सिर्फ़ इम्यूनिटी सिस्टम मज़बूत होता है, बल्कि शरीर बैक्टीरिया और वायरल इन्फेक्शन से भी सुरक्षित रहता है। रंग गोरा बनाए। बड़ी इलायची न सिर्फ़ उम्र ढलने से रोकती है, बल्कि इससे त्वचा भी निखरती है। स्किन एलर्जी का उपचार। एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण बड़ी इलायची का इस्तेमाल स्किन एलर्जी के लिए प्राकृतिक औषधि के रूप में होता है। लू से बचाए। बड़ी इलायची भीषण गर्मी में लू लगने से भी बचाती है। दांतों के लिए लाभकारी। बड़ी इलायची से दांतों की कई समस्याओं, जैसे दांतों और मसूड़ों से संक्रमण से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा सांसों की दुर्गंध भी दूर होती है। कि अंतरिक्ष मलबा क्या होता है? मलबे से तात्पर्य यह है कि कुछ ऐसा अवशेष जो नष्ट हो गया हो या टूट गया हो। जब अंतरिक्ष मलबे की बात आती है तो ये सौरमंडल के खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु और उल्का पिंड, अर्थात बाहरी अंतरिक्ष में एक छोटी चट्टानी या धातु निकाय में पाए जाने वाले प्राकृतिक मलबे को संदर्भित करता है। लेकिन आज के संदर्भ में अंतरिक्ष के मलबे में खंडित और पुराने उपग्रहों और रॉकेट के अवशेषों को भी शामिल किया जाता है, क्योंकि ये अवशेष भी पृथ्वी की कक्षा में घूमते रहते हैं। इनकी संख्या अंतरिक्ष में दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। अंतरिक्ष मलबे में न केवल क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतु और उल्का पिंडों के टुकड़े टुकड़े होते हैं, बल्कि पुराने उपग्रहों के टुकड़े, रॉकेट ईंधन, पेंट फ्लेक्स जमे हुए तरल शीतलक भी शामिल हैं। कि कूप क्या है? जब किसी विद्रोह, सैनिक कार्यवाही या गुट द्वारा गुप्त रूप से तथा गैरकानूनी तरीके से किसी सरकार को हटाकर एक नई सरकार बनाई जाती है तो उसे कूप कहते हैं। यदि किसी राज्य की सेना का प्रमुख अधिकारी वैधानिक सरकार को हटाकर शासन अपने हाथ में ले लेता है तो उसे सैन्य कूप कहते हैं, जैसा कि अभी म्यांमार में फरवरी 2021 में हुआ। कि कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी किसे कहते हैं? कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का सीधा मतलब कंपनियों को उनकी सामाजिक ज़िम्मेदारी के बारे में बताना है। जैसा कि हमें पता है कि कंपनियाँ किसी उत्पाद को बनाने के लिए प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करती हैं, प्रदूषण को बढ़ावा देती हैं और अपनी जेबें भरती हैं। लेकिन इस खराब प्रदूषण का नुकसान समाज में रहने वाले विभिन्न लोगों को उठाना पड़ता है, क्योंकि इन कंपनियों की उत्पादक गतिविधियों के कारण ही उन्हें प्रदूषित हवा और पानी का उपयोग करना पड़ता है। लेकिन इन प्रभावित लोगों को कंपनियों की तरफ़ से किसी भी तरह का सीधे तौर पर मुआवजा नहीं दिया जाता है।
इस कारण ही भारत सहित पूरे विश्व में कंपनियों के लिए ये अनिवार्य बना दिया गया है कि वे अपनी आमदनी का कुछ भाग उन लोगों के कल्याण पर भी करें जिनके कारण उन्हें असुविधा हुई है। इसे कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहा जाता है। भारत में कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के नियम 1 अप्रैल 2014 से लागू हैं। इसके अनुसार जिन कंपनियों की सालाना नेटवर्थ रुपए 500 करोड़ या सालाना आय रुपए 1000 करोड़ की या सालाना लाभ रुपए 5 करोड़ का हो तो उनको सीएसआर पर खर्च करना ज़रूरी होता है। ये खर्च तीन वर्ष के औसत लाभ का कम से कम दो प्रतिशत होना चाहिए। कि लेमडक सेशन किसे कहते हैं? लेमडक सेशन व्यवस्थापिका के उस सत्र या अधिवेशन को कहा जाता है जब नई व्यवस्थापिका का निर्वाचन हो चुका हो तथा पुरानी व्यवस्थापिका अपना सत्र चला रही है। वस्तुतः इस सत्र में अनेक ऐसे सदस्य भी होते हैं जो नई व्यवस्थापिका में पुनः निर्वाचित नहीं हुए हैं। ऐसे सदस्य लेमडक कहलाते हैं। अतः इसीलिए ये सत्र लेमडक सत्र कहा जाता है। पृष्ठ संख्या एक सौ तिहत्तर। पृष्ठ संख्या एक सौ तिहत्तर पर विज्ञापन है। पृष्ठ संख्या एक सौ चौहत्तर।